So R U H S M K S में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जिन्होंने आर यू एच एस का एंट्रेंस एग्जाम दिया है उनके लिए डबल गुड न्यूज़ यहाँ पर रहने वाली है। जी हाँ बिल्कुल। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि आपने जितने भी कमेंट किए थे, सर हमारे इतने नंबर है, कौन सा कॉलेज मिलेगा, हमको ये वाला कॉलेज चाहिए तो कितना यहाँ पर इसको रहने वाला है, ठीक है, सारे कमेंटों का रिप्लाई आपको मिलने वाला है। और यहाँ पर जो डबल गुड न्यूज़ रहने वाली है, सबसे पहले तो यहाँ पर देख लो आप, आपकी जो आंसर की है वो यहाँ पर आ चुकी है और आपका रिजल्ट यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। सो आपके लिए यहाँ पर बहुत ही जल्द आर यू एच एस ने आंसर किए और रिजल्ट जारी कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो रिजल्ट देख लेना यहाँ पर, ठीक है। आपको रिजल्ट वाले पे क्लिक करना है और रोल नंबर के माध्यम से और डेट ऑफ बर्थ के माध्यम से आप अपना रिजल्ट यहाँ पर देख सकते हो। काफ़ी सारों ने तो देख भी लिया होगा और आपको पता लग गया होगा कि कितने अंक आपके आ चुके हैं। अब हम आपको बताएंगे कि आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, ठीक है। अगर आपके 40 प्लस है तो कौन सा मिलेगा, 50 प्लस है तो कौन सा मिलेगा, 60 प्लस है तो कौन सा मिलेगा, अगर आपके 30 या फिर 25 ऐसे कुछ कम नंबर है तो कौन सा मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो जिन्होंने बड़ी उम्मीद के साथ कमेंट किया था उनको देख लेते हैं यहाँ पर। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आपके सारे कमेंट यहाँ पर हमने ओपन कर लिए और वन बाय वन करके सभी का रिप्लाई यहाँ पर हम देने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पर हर एक विद्यार्थी के कमेंट का बड़ा ही सम्मान किया जाएगा, एक भी कमेंट को बेकार नहीं जाने दिया जाएगा, हर एक कमेंट की सुनाई होगी हमारे यहाँ। तो देखो, मेलोपिक नाम से कोई जिन्होंने कमेंट किया है कि सर आर यू एच एस की जो काउंसलिंग के थ्रू हम प्रवेश लेते हैं, यानी कि जो एडमिशन लेते हैं ना, उसका कोई एडवांटेज है या फिर डायरेक्ट प्राइवेट में लेते हैं उसका कोई फ़ायदा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर जो प्राइवेट कॉलेज में प्रवेश लेना चाहता है, डायरेक्ट लोगे तब भी फीस उतनी ही लगेगी जितना आप काउंसलिंग के थ्रू, ठीक है। यानी कि काउंसलिंग में भी उतनी ही फीस आपको देनी पड़ेगी और डायरेक्ट में भी फीस आपको बराबर देनी पड़ेगी, फीस में कोई भी फर्क नहीं आएगा, ठीक है। प्राइवेट जो कॉलेज होती है वहाँ पर कुछ परसेंट सीटें रिजर्व रहती है, जैसे कि 15% होगी, 20% होगी, ये काउंसलिंग के थ्रू फिलअप की जाती है। अगर आपको डायरेक्ट मिल रहा है तो आप डायरेक्ट भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप काउंसलिंग के थ्रू मिल रहा है तो वैसे भी ले सकते हो, फीस बराबर लगेगी और ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चाहे तो आप डायरेक्ट भी ले सकते हो, है ना, क्योंकि अगर आप लेते हो ना काउंसलिंग से तो एडवांटेज तो कुछ नहीं मिलेगा वैसे, बट ऐसा है कि आपको सेफ रहते हो कि हाँ काउंसलिंग के थ्रू हम आए हैं, ठीक है, इतना सा रहता है। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपको काउंसलिंग के थ्रू नहीं मिलता है ना तो आप डायरेक्ट भी ले सकते हो। क्लियर। रोहित सर 45 नंबर आए हैं अदर स्टेट से, एनी चांस गवर्नमेंट कॉलेज? तो कैटेगरी तो आपने बताया नहीं रोहित, तो जनरल ओबीसी में तो पॉसिबल नहीं है। और मैं बता दूं कि अदर स्टेट से है ना तो गवर्नमेंट तो नहीं मिलेगा आपको, प्राइवेट मिल जाएगा रोहित।
Suresh Chand Meena S T girls है, यानी कि गर्ल्स है तो कट ऑफ़ कम ही जाएगा, फिफ्टी फोर नंबर है, तो फ़र्स्ट राउंड में मिल जाएगा उनको, गवर्नमेंट मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है सुरेश, ठीक है, फिफ्टी फोर में मिल जाएगा। फर्स्ट का तो नहीं है बट सेकंड तक मिल जाएगा, सेकंड काउंसलिंग तक, क्योंकि गर्ल्स के लिए और यहाँ पर एस सी और एस टी के लिए रिजर्वेशन दिया है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा। अभी सिंह सर जी नेक्स्ट ईयर भी बारहवीं का सिलेबस रहेगा, बिल्कुल। अगला Faizan Khan sir forty three male general private college मिल जाएगा, प्राइवेट के चांस है आपके, बिल्कुल प्राइवेट तो मिल जाएगा आपको। अगला है विशाल सिक्सटी एट ओबीसी, तो विशाल गवर्नमेंट मिल जाएगा आपको, हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट मिल जाएगा सिक्सटी एट पे, जिनके भी सिक्सटी एट है गवर्नमेंट मिलेगा उनको। माया दोनों का कमेंट है कि पैरामेडिकल में इकतालीस नंबर है फीमेल, तो पैरामेडिकल का देखो इसका कट ऑफ़ वाला वीडियो है हमारे चैनल पे, देख लेना आप। यंग चालीस number female S C category, कौन सा कॉलेज मिलेगा गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट, तो प्राइवेट के चांस है चालीस पे तो, ठीक है। अगला सूरज गोयल सैतालीस है और कैटेगरी कौन सी है यहाँ पर, एस सी। अच्छा तो देखो एस सी में तो सैतालीस है ना, तो थर्ड काउंसलिंग तक थोड़ा चांस है यहाँ पर, ठीक है ना। फर्स्ट में तो नहीं मिलेगा क्योंकि फर्स्ट में तो जिनके पचास प्लस है उनको मिलेगा, ठीक है, पचास इक्यावन है ना उनको मिलेगा। Technical support forty five plus S C में प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, हंड्रेड परसेंट प्राइवेट मिलेगा, ठीक है। राजेश शर्मा सर सिक्सटी एट है general female, R U S S government college मिल जाएगा, बिल्कुल सिक्सटी एट है ना जनरल तो मिल जाएगा आपको। अगर RUHS नहीं मिलता है तो एनी गवर्नमेंट कॉलेज आपको श्योर है हंड्रेड परसेंट है मिल जाएगा। और वैसे भी यहाँ पर आपका ninety percent chance R U H S का ही लग रहा है, ठीक है, आराम से आपको मिल जाएगा, नो टेंशन। सुनील पैंतीस ओ बी सी प्राइवेट मिलेगा। सोनम का कमेंट है R U H S paramedical का रिजल्ट कब आएगा, तो इसका रिजल्ट का ऊपर वीडियो बना देंगे, अपडेट दे देंगे आपको। राहुल काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, तो काउंसलिंग आपकी नवंबर में स्टार्ट होगी, ठीक है, नवंबर में, क्योंकि अभी आपको पता है कि जो त्यौहार है उस वजह से नहीं हो पाएगा, तो काउंसलिंग आपके नवंबर के सेकेंड वीक तक हो पाएगी। Vinod seventy three OBC female कोई सा भी कॉलेज आपको मिल जाएगा, ठीक है, जो आप चाहोगे वो आपको मिल जाएगा सेवेंटी थ्री पे तो, ठीक है ना। चंचल शर्मा चालीस नंबर ई डब्ल्यू एस प्राइवेट मिल जाएगा, बिल्कुल।
अमित पूनिया, सर मुझे 69 नंबर पर RUHS मिल जाएगा क्या फर्स्ट राउंड में ओबीसी कैटेगरी? देखो अमित, नंबर आपके अच्छे खासे, बिल्कुल भी चिंता आपको नहीं करनी है। अगर आपको RUHS नहीं मिलता है फिर भी आपको कहीं ना कहीं पर गवर्नमेंट है, 100% आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो फर्स्ट में नहीं मिलता है तो सेकंड में आपको RUHS अवश्य मिल जाएगा, चिंता बिल्कुल भी आपको नहीं करनी है क्योंकि सीट वैकेंट रहती है तो आपको दे दी जाएगी। नंबर अच्छे हैं आपके, ठीक है ना अमित, तो गवर्नमेंट मिल जाएगा आपको। Suresh Kumar, sir BSc female, BSc female 44, अच्छा ओबीसी करना चाहते हैं लेकिन यहाँ पर बीएससी इन्होंने कर रखा है तो ओबीसी शायद ये टाइप करना चाहते होंगे लेकिन यहाँ पर इनसे मिसप्रिंट हो गया, ठीक है। तो ओबीसी फीमेल 54 है, कौन से कॉलेज के चांस है? तो ओबीसी में तो देखो फीमेल है ना, थर्ड काउंसलिंग तक थोड़ा गवर्नमेंट का चांस है, नहीं तो आपको प्राइवेट ही मिलेगा वैसे, 80% चांस प्राइवेट का है सुरेश। ड्रीम का कमेंट है कि 56 है एस टी में, तो मिल जाएगा आपको आराम से, गवर्नमेंट मिलेगा 56 पे एस टी वालों को। नरेश कुमार का है कि good evening sir, good evening Naresh, 60 number है आपके और आप अदर स्टेट से हो तो चांस है आपके गवर्नमेंट के, ट्राई करना काउंसलिंग के लिए, क्योंकि अगर जो आपके 15% कोटे पर जो काउंसलिंग होगी उसमें आपसे अधिक वाला अप्लाई नहीं करता है ना तो आपको दे दी जाएगी वो, ठीक है Naresh. Jaipal Bhatia, S C category में 45 नंबर है, गवर्नमेंट मिल जाएगा। एस सी में है आपका 45, तो 45 पे तो देखो प्राइवेट के चांस अधिक लग रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि अगर 50% भी होता ना तो भी आपको श्योर है कि गवर्नमेंट मिल जाता, तो प्राइवेट के ज़्यादा चांस है आपके। मनीष ओबीसी मेल 42 पर प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा क्या? प्राइवेट तो मिल जाएगा मनीष आपको, ठीक है। ललित चौधरी 64 नंबर है, एस एन कॉलेज मिल जाएगा। 64 पे तो देखो गवर्नमेंट तो आपको श्योर है कि मिल जाएगा, बट ये श्योर नहीं कि आपको ये से नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर मान लो कि आपसे अधिक अंक वाले आ गए जैसे 65, 68, तो ऐसे में फिर वहाँ पर सीटें फुल हो गई तो नहीं मिल सकता। अगर सीटें खाली रह जाती है बाई चांस तो श्योर है कि आपको ये से नहीं मिल जाएगा, तो चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है, मिलेगा आपको गवर्नमेंट ही, ठीक है। Narendra Kumar, post B S nursing की काउंसलिंग कब से होगी? चलो इसके ऊपर भी बना देंगे, ठीक है, चिंता बिल्कुल भी आपको नहीं करनी है, क्योंकि एमएससी के भी कमेंट आ रहे हैं हमारे पास, पोस्ट बेसिक के भी आ रहे हैं, पैरामेडिकल के भी आ रहे हैं, तो उनका भी वीडियो बना देंगे। माया देवी 42 number general category out of Rajasthan, private मिलेगा। गुंजन नरवाल 72 नंबर है, अदर स्टेट फीमेल है ना, तो श्योर है कि आपको मिल जाएगा। एसएमएस तो नहीं, बाकी गवर्नमेंट आपको जरूर मिल जाएगा, ठीक है, गवर्नमेंट ही मिल पाएगा, एसएमएस का तो नहीं मिल पाएगा आपको। हाँ RUHS मिल सकता है आपको, एसएमएस का कट ऑफ तो 80 प्लस है, ठीक है। हर्ष 44 नंबर है इनके, प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा आराम से, ठीक है।
सिर्फ राहत, मैंने चेक किया है 86 ऐड किया है, 84 आ रहा है, दो क्वेश्चन गलत। अच्छा, आप रिपोर्ट कर सकते हो RUHS के भी, अगर आपको लगता है कि जो नंबर हमारे आने चाहिए तो वो नहीं आ रहे, या फिर कोई ऑब्जेक्शन लेना चाहते हो क्वेश्चन के ऊपर, तो RUHS की जो वेबसाइट है ना वहाँ पर अभी ऑप्शन अवेलेबल है ऑब्जेक्शन का। जो आपको लग रहा हो कि नंबर इतने आने चाहिए, कम आ रहे हो, तो ऑब्जेक्शन आप कर सकते हो, क्वेश्चन को भी ऑब्जेक्शन आप कर सकते हो। विक्रांत 39 है ना आपके, प्राइवेट मिलेगा। संतनु सर बयालीस नहीं 72 है, तो आपको तो S M S R H S मिल जाएगा आराम से, आराम से मिलेगा आपको। RUHS तो 100% आपका सेफ है, कहीं नहीं गया वो तो समझो मिल गया आपको 72 पे, ठीक है। बाकी एस एम एस का देखो कट ऑफ है वो 80 के लगभग रहेगा। क्लियर। भानु शर्मा 18 नए मेडिकल कॉलेज भी खुल रहे हैं, हाँ बिल्कुल, बट अभी वहाँ पर कोर्स ऐड नहीं हुआ है ना इस वजह से। राहुल 54 एस सी मेल, कौन सा गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा? देखो राजस्थान में कहीं पर भी मिल सकता है आपको, क्योंकि 54 है ना, तो आपको राजस्थान में कहीं पर भी दे दिया जाएगा। कोटा में मिल सकता है, अजमेर में मिल सकता है, जयपुर में मिल सकता है, उदयपुर में मिल सकता है, ठीक है। तो जहाँ पर सीट खाली होगी आपको मिल जाएगा, बट गवर्नमेंट मिल जाएगा आपको। Ankit Saini sir OBC category boys को 57 नंबर है ना, तो गवर्नमेंट तो मिल जाएगा, बट थर्ड काउंसलिंग तक वेट करना होगा आपको। आलोक शर्मा 42 अदर स्टेट तो प्राइवेट। प्रियंका चौधरी सर ओबीसी में 58 फीमेल कौन सा गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा? 58 है ना, तो 58 है ओबीसी में, तो आपको गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज कोटा या फिर अजमेर का मिल जाएगा, ठीक है। और उदयपुर का भी चांस है। जादिद 50 आ रहा है, गवर्नमेंट मिल जाएगा क्या ओबीसी में? ओबीसी में फीमेल हो तो थर्ड काउंसलिंग तक चांस है आपका। राहुल कुमार एस सी में 56 नंबर है ना, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। 56 एस सी बिल्कुल मिलेगा ना, एस सी में तो मिल जाएगा आपको। मैडम का कमेंट है कि सर पोस्ट बेस नर्सिंग, उसका अलग से वीडियो बनाएंगे पोस्ट बेसिक का, ठीक है। रामवीर 33 है ना, तो 33 पे तो प्राइवेट भी मुश्किल है, ठीक है। निशा वर्मा 40 नंबर पर प्राइवेट मिलेगा, प्राइवेट ही मिलेगा निशा वर्मा, ठीक है। गवर्नमेंट तो नहीं मिलेगा आपको, प्राइवेट ही मिलेगा। मिलान दीक्षित 41 पे भी प्राइवेट ही मिलेगा। एस टी मेल हो आप और 50% गवर्नमेंट के चांस है, थर्ड काउंसलिंग तक थोड़ा चांस है, ठीक है, क्योंकि आप बॉर्डर लाइन पे हो, यानी कि आपका 50% चांस प्राइवेट का है और 50 आपका गवर्नमेंट का है, ये वाले नंबर है आपके, ठीक है। प्रियंका चौधरी 58 नंबर है तो गवर्नमेंट मिल जाएगा राजस्थान में कहीं पर भी। पूजा वर्मा एस सी फीमेल 55 नंबर गवर्नमेंट मिल जाएगा आपको, ठीक है।
रावत छत्तीस नंबर है एस टी, छत्तीस पे तो प्राइवेट मिलेगा। सूर्या गुज्जर, सूर्या गुज्जर के ओबीसी में सिक्सटी वन, तो इनको गवर्नमेंट मिल जाएगा, ठीक है। ओबीसी ए सिक्सटी वन है। राहुल सैनी तिरसठ है नाम, अजमेर में कॉलेज मिल जाएगा। अजमेर में देखो यहाँ पर अजमेर का तो श्योर नहीं है, बट आपको कोटा, उदयपुर या फिर अजमेर, इनमें से कोई सा भी मिल जाएगा, ठीक है। फिफ्टी फोर है एस सी मेल, कौन सा कॉलेज मिलेगा, तो गवर्नमेंट के चांस है गवर्नमेंट मिल जाएगा आपको। Kailash fifty seven out of Rajasthan, out of Rajasthan का कट ऑफ हाई जाएगा, ठीक है। तो कैटेगरी बताओ क्लास यहाँ पर, कट ऑफ का अलग से वीडियो भी आएगा आपका। फिफ्टी नाइन ओबीसी गवर्नमेंट मिल जाएगा, ठीक है। पारुल शर्मा का है सिक्सटी सेवन गवर्नमेंट मिल जाएगा, ठीक है। Ashish OBC female category fifty nine government मिलेगा हंड्रेड परसेंट। और यहाँ पर देख लेते थर्टी फाइव का तो देखो प्राइवेट जाएगा। एमबीसी सत्तर मार्क्स फीमेल गवर्नमेंट। विनुराज चौवालीस पे आपको मिलेगा प्राइवेट, चालीस पे मिलेगा प्राइवेट। और यहाँ पर बीपीटी का आराम से मिल जाएगा गवर्नमेंट, सिक्सटी फाइव पे बीपीटी गवर्नमेंट, ठीक है। और सिक्सटी सेवन एस सी गवर्नमेंट मिल जाएगा जहाँ आप चाहोगे। सिक्सटी एट गवर्नमेंट मिल जाएगा। फिफ्टी पर देखो एस सी वालों के लिए बॉर्डर लाइन नंबर है ये, यानी कि फिफ्टी परसेंट चांस प्राइवेट के और फिफ्टी गवर्नमेंट के। फिफ्टी पे यानी कि जो एस सी कैटेगरी पे जिनके भी पचास नंबर है ना, ये बॉर्डर लाइन नंबर है आपके। चौवालीस पे प्राइवेट मिलेगा। मुझे तियालीस नंबर मिल जाएगा, तियालीस पे तो आराम से मिलेगा ना आपको प्राइवेट। देवेंद्र कुमार का है पचपन, एस सी में आ जाएगा इनका। तो देखो एक मिनट, यहाँ पर एस सी कैटेगरी होने के नाते इनको पचपन पे गवर्नमेंट मिल जाएगा। ओबीसी वालों को नहीं मिलेगा पचपन पे, ठीक है, एस सी वालों को मिलेगा। तनु शर्मा पचास नंबर है और ए डब्ल्यू एस है ना आपका, बट आपने कैटेगरी बताया नहीं। तनु शर्मा प्लीज़ कैटेगरी बताना आप। चौबीस नंबर पे तो प्राइवेट भी नहीं मिलेगा, ठीक है। आरती पचपन है तो पचपन पे आपका एस सी, हाँ चांस है आपका, थर्ड काउंसलिंग तक चांस है Aarti. Kamal Bhati hello sir, sixty one number आ रहे हैं ओबीसी में, तो गवर्नमेंट के चांस है आपका सेकंड या फिर थर्ड काउंसलिंग में। गौरव छाछठ नंबर है ना, गवर्नमेंट मिलेगा श्योर आपको। मोहनलाल चित्रा पचास पर एस सी, ये पचास पर एस सी यानी कि पचास परसेंट चांस आपका प्राइवेट का और पचास परसेंट आपका गवर्नमेंट का है, ये क्योंकि ये बॉर्डर लाइन नंबर आ गया आपके। थर्टी सेवन पे आपको प्राइवेट भी मुश्किल है, ठीक है। Eighty three OBC male OBC मिलेगा चांस है आपके एटी थ्री वालों का, ठीक है, क्योंकि अस्सी प्लस क्रॉस किया है तो एसएमएस के चांस है आपका।
तो मैं यही कहूँगा कि फ़र्स्ट काउंसलिंग में आप एसएमएस के लिए ट्राई करना, ठीक है? क्योंकि आपके अस्सी परसेंट चांस यही लग रहे हैं आपके एसएमएस के। थर्टी नाइन पे प्राइवेट मुश्किल है। रमेश का है कि फिफ्टी थ्री फीमेल सरकारी कॉलेज मिल जाएगा ओबीसी में, थोड़ा मुश्किल है ओबीसी में, अगर एस सी होता ना तो मिल जाता। तो ओबीसी में थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ओबीसी का जो कट ऑफ़ है वो फिफ्टी फाइव के अबाव रहने वाला है। हेलो सर, सैंतालीस नंबर है ना तो प्राइवेट के चांस है। नॉन क्रिएटिव सत्तर OBC female R S मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा नॉन क्रिएटिव से कमेंट है, सत्तर वालों को मिल जाएगा RUHS, ठीक है। सोनम शर्मा फोर्टी थ्री गवर्नमेंट मिल जाएगा, नहीं प्राइवेट ही मिलेगा फोर्टी थ्री पे। कुशी मोबाइल का है कि सर एमपी में कब आएँगे फॉर्म? एमपी में तो देखो अभी एग्ज़ाम चल रहे हैं अभी, ठीक है, और फॉर्म अब नेक्स्ट ईयर आएँगे, अभी तो जेएनएम के निकलेंगे वहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अगला कमेंट देख लेते हैं, अक्षय मीणा पचास तक मिल जाएगा क्या गवर्नमेंट? नहीं मिलेगा, ये बॉर्डर लाइन नंबर है पचास, ठीक है ना उसे, क्योंकि जिनके एस सी और एस टी में पचास नंबर है ना, ये बॉर्डर लाइन नंबर है आपके। पंकज बयालीस नंबर है तो नहीं मिलेगा, प्राइवेट के चांस है आपके। योगेश छियासठ पे मिल जाएगा आराम से आपको। मयंक के इकतीस नंबर है तो प्राइवेट के भी चांस कमी है इकतीस पे, ठीक है। चांदनी सर मेरे पैंतालीस है ना, मुझे मिल जाएगा क्या? प्राइवेट मिलेगा। सर मुझे RUHS मिल जाएगा छियासठ पे आराम से, गौरव का कमेंट है। फोर्टी एट वालों को private, fifty eight number OBC government मिल जाएगा अंकित आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि एटी एट वालों को एसएमएस मिल जाएगा श्योर, एटी एट पे एसएमएस मिल जाएगा बिल्कुल आपको। देखो यहाँ पर एक कमेंट है कि गुलाब का कि रिप्लाई नहीं करे, रिप्लाई आपको वीडियो के माध्यम से मिलेगा, आपको वीडियो के माध्यम से, जैसा कि अभी हम कर रहे हैं ना, क्योंकि ये बेस्ट रहता है आपके लिए, पूरा डाउट क्लियर हो जाता है। फिफ्टी नाइन ओबीसी गवर्नमेंट मिलेगा आपको, थर्टी फाइव है ना तो आपको प्राइवेट। तो यहाँ पर अधिकतर कमेंट कवर कर ले और यहाँ पर ख़त्म हो चुके। पचास वालों को ये बॉर्डर लाइन प्राइवेट के चांस है आपके, ठीक है। तो अगेन आप कमेंट कर सकते हो। फिफ्टी वन है ओबीसी में तो आपके प्राइवेट के चांस है। फिफ्टी फोर गर्ल्स कौन सी कैटेगरी, एस टी वालों को तो मिल जाएगा, ठीक है, गवर्नमेंट मिल जाएगा फिफ्टी फोर तक। तो मैं यही कहूँगा, फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट कर सकते हो, हम आपके साथ है, हर एक कमेंट को देखेंगे, सिंपल सी बात है, वीडियो के माध्यम से, ठीक है। फिर भी कोई डाउट रह गया तो पूछ सकते हो, आपका अपना चैनल समझो, मैं आपके साथ हूँ, हर एक डाउट क्लियर करूँगा और आप तक गवर्नमेंट जो कॉलेज है ना वहाँ तक पहुँचा कर हम रहेंगे आपको, यही मकसद है हमारा। तो कमेंट करो, आपकी जो भी समस्या है हमको बताओ, ताकि हमको सोल्व करने में, हल करने में बड़ा आपकी सेवा का मौका मिले। बाकी आपने चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर ही लिया होगा और वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा।